ईश्वर के ये खास संकेत अगर आपको भी मिल रहे हैं और आप हैं मैनिफेस्टेशन की जर्नी में, तो यूँ समझ लीजिए कि आपकी विश आपके डोर तक आ चुकी है। वो कौन से संकेत है आज के वीडियो में आप जानने वाले हैं। तो अगर आप इस टॉपिक में इंटरेस्टेड हैं तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। शुरू करते हैं वीडियो को। Hello and hi to all my beautiful soul family, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल easylife111 के ऊपर। कैसे हैं आप सब, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आज की ये वीडियो बहुत खास होने वाली है और आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपको पता नहीं है इस तरह की वीडियो के बारे में तो इस सेम टॉपिक के ऊपर मैं पहले भी बहुत सारी वीडियोस बना चुकी हूँ और हर वीडियो में आपको अलग-अलग संकेतों के बारे में बताया है, क्योंकि जब आप इस जर्नी में होते हैं तो आपको सिर्फ एक संकेत नहीं मिलते हैं बल्कि हज़ारों संकेत मिलते हैं। और अगर आप इन सारे संकेतों के बारे में पहले से जान जाएं, अवेयर हो जाएं, तो आपको बहुत आसानी होगी अपने विश को रिसीव करने में। तो जैसे ही ये वीडियो ख़त्म हो उन सारी वीडियो को जाके एक बार चेक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए जानते हैं उन संकेतों के बारे में जो आपको तब मिलती हैं जब आप अपने विश को रिसीव करने वाले होते हैं। एंड फ्यूचर में इस तरह के वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बगल में बेल आइकन है जिसे ऑल पर प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि फ्यूचर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और सबसे पहले आप वीडियो को वॉच कर पाएँ। तो चलिए जानते हैं उन संकेतों के बारे में। अगर हम बात करें कि जब आप फाइनल स्टेज पर होते हैं, आपने अपनी इस जर्नी को भरपूर जिया है, मतलब जब से आप शुरू करते हैं आपको सबसे पहले पॉजिटिव संकेत मिलते हैं, फिर बीच में आपका टेस्ट लिया जाता है, फिर आप बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी में चले जाते हैं, फिर से रीस्टार्ट करते हैं एंड अब आप फाइनल स्टेज पर होते हैं जब आप सब कुछ समझ चुके होते हैं कि इस जर्नी को कैसे हमें फॉलो करना होता है और कैसे परमात्मा की मदद से आप इस जर्नी को कंप्लीट कर पाते हैं। जब आप फाइनल स्टेज पर होते हैं, अपने विश को रिसीव करने वाले होते हैं, तो आपके सपने में जिस भगवान को आप मानते हैं वो ज़रूर दिखेंगे। तो अगर ऐसा आपके साथ भी हो रहा है कि आप इस जर्नी में हैं, आप अपने विश को मैनिफेस्ट कर रहे थे, आप let go कर चुके हैं और आपको मिल रहे हैं ये बहुत पावरफुल पॉजिटिव संकेत, तो बहुत खुश होने की ज़रूरत है। और जब भी इस तरह का स्वप्न आपको आए, नींद खुलने के साथ-साथ परमात्मा को धन्यवाद कीजिए कि आपके जीवन में यूनिवर्स की ब्लेसिंग्स आ रही है। एंड इसी के साथ जब भी इस तरह का स्वप्न देखें तो मॉर्निंग में उठने के बाद उस भगवान की पूजा ज़रूर करें।
बात करें दूसरे संकेत के बारे में तो जब भी आपके विश फाइनल स्टेज पर होती है, आप रिसीव करने वाले होते हैं, तो आपको सपने में साधु संत दिखने लगते हैं। जी हाँ, जब भी आपको सपने में साधु संत दिखने लगे तो आप समझ लीजिए कि बहुत टाइम से आप किसी विश को मैनिफेस्ट कर रहे थे और वो विशेष नहीं मिल रही थी, तो यही वो समय है जब आप उस विश को रिसीव कर पाएंगे। अब ऐसा नहीं है कि आप चुपचाप बैठे रहेंगे तब भी रिसीव कर सकते हैं, बिल्कुल नहीं। आपको जब भी परमात्मा संकेत देते हैं तो आपको उन संकेतों को समझ के एक्शन लेना होता है कि आप रिसीव कैसे कर पाएँ। सबसे पहला एक्शन आपको ग्रैटिट्यूड करना होता है। आप पूरे दिन में जितनी बार पॉसिबल हो सके यूनिवर्स को धन्यवाद बोलते रहिए। साथ ही आप नेचर्स की सेवा कीजिए, जैसे पेड़ पौधों को पानी दीजिए, खाद दीजिए, जो भी पॉसिबल हो, जो भी आपका सामर्थ्य है, जो भी आप कर पाते हैं ज़रूर कीजिए। कुत्तों को रोटी देना शुरू कर दीजिए, काले कुत्ते को रोटी दीजिए, कौवों को रोटी दीजिए। ऐसा करने से आपकी जो विश है ना, आप तुरंत रिसीव कर पाएंगे। आपको संकेत इसीलिए दिखाए जाते हैं कि आप अवेयर होइए और जो एक्शन इस वक्त आपको लेने हैं उसे लेके और जल्दी अपने विश को रिसीव कीजिए। अगर आप फाइनल स्टेज पर होंगे तो जो तीसरा संकेत है वो आपको एंजल नंबर्स के ज़रिए देखेंगे। जैसे हर angel number wish fulfilment number नहीं होता है। किसी नंबर को दिखने का मतलब होता है कि ट्रांसफॉर्मेशन होने वाला है। हो सकता है बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी में फंसे हुए हैं और वो नंबर है ट्रिपल फाइव। अगर आपको अचानक से हर जगह ट्रिपल फाइव दिख रहा है तो समझ लीजिए कि जीवन में कोई सकारात्मक बदलाव होने जा रहा है और वो बदलाव आपकी विश से रिलेटेड हो सकती है। साथ ही angel number 369 आपको दिख रहा है तो समझ लीजिए कि आपकी बहुत बड़ी वाली विश पूरी होने वाली है। चाहे आप जॉब मैनिफेस्ट कर रहे थे, चाहे आप गवर्नमेंट जॉब मैनिफेस्ट कर रहे थे, मैरिज मैनिफेस्ट कर रहे थे, मतलब कितनी भी बड़ी विश हो, क्योंकि यूनिवर्स के लिए आपकी कोई भी विश बहुत बड़ी नहीं होती है। उनके लिए आपकी कोई भी कितनी भी बड़ी विश एक तिनके से भी छोटी होती है। तो आप जो भी मांग रहे हैं वो बहुत कम है परमात्मा के लिए, लेकिन तभी आपको मिलता है जब आप उस काबिल हो जाते हैं। तो अगर आप फाइनल स्टेज पर हैं, आपको दिख रहे हैं ये सारे संकेत, तो समझ लीजिए कि आप अपने विश को बहुत जल्द रिसीव करने वाले हैं। लेकिन जो गाइडेंस आपको मिला है वो ज़रूर फॉलो करना है ताकि आप अपने विश को फिर से नेगेटिविटी की तरफ ना मोड़ दें, अपनी विश को जल्दी रिसीव कर पाएँ। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको इस तरह के वीडियो पसंद है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बहुत सारी वीडियो हैं तो जाके चेक कीजिए। अगर कोई भी डाउट है तो मेरी इंस्टाग्राम आईडी है स्काई विंग्स ट्रिपल टू, वहाँ आइए, फॉलो कीजिए और अपने डाउट अपने वॉइस में रिकॉर्ड करके सेंड कर दीजिए।
आपको क्विक आंसर मिल जाता है। तो खुश रहिए आप सभी, खुद का ध्यान रखिए, सेल्फ लव कीजिए, हमेशा मुस्कुराते रहिए। So God bless you and thanks for watching. Radhe Radhe.